आपका स्वागत है remedialclasses में। आज हमारा साइंस का टॉपिक है इसमें समतल दर्पण से बनने वाले प्रतिबिंब की विशेषताएं। पिछली क्लास में हमने जो है दर्पण के बारे में पढ़ा, हमने दर्पण के जो प्रकार हैं समतल दर्पण और गोलीय दर्पण, और गोलीय दर्पण भी दो प्रकार के थे, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण। अब हम इसमें टॉपिक ले रहे हैं कि जो समतल दर्पण होता है उससे जो प्रतिबिंब बनता है उसकी क्या-क्या विशेषताएं होती हैं उसके बारे में। ठीक है, देखिए एक बार हम इसको ड्रॉ कर लेते हैं डायग्राम को। ये हमने एक समतल दर्पण बना दिया, ठीक है, इसकी सतह बिल्कुल समतल होती है। याद होगा आपको पिछली क्लास में हमने पढ़ा था इसमें। तो एक तरफ हमने क्या किया, इसमें सिल्वर की या निकल की हमने पॉलिश कर दी, मेटल की पॉलिश कर देते हैं, ठीक है, जिससे इसकी एक सतह जो होती है ये परावर्तक सतह बन जाती है। अब इसके सामने हम इसकी जो परावर्तक सतह है इसके सामने जो भी हम वस्तु रखें तो उस उससे जो प्रतिबिंब बनेगा जो हमको दर्पण में दिखाई देता है उसकी क्या विशेषता है उसके बारे में जान लेते हैं। ठीक है, सबसे पहली विशेषता कि जो प्रतिबिंब होता है वो आभासी होता है। ठीक है, प्रतिबिंब कैसा होता है? आभासी होता है, प्रतिबिंब वास्तविक नहीं होता है। अब प्रश्न ये होगा कि भाई वास्तविक क्या है और आभासी क्या है। वास्तविक प्रतिबिंब वो होता है जिसको कि हम किसी स्क्रीन या पर्दे पर हम उसको हम उसको ले सकते हैं, ठीक है, और जो आभासी होता है उसको हम किसी स्क्रीन या पर्दे पर नहीं ले सकते हैं। ठीक है, तो इससे जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसा बनता है? आभासी बनता है। तो हम लिखते हैं प्रतिबिंब आभासी बनता है। और आभासी जो होता है वो, वो कैसा होता है? सीधा होता है हमेशा। ठीक है, तो आप जानते हैं हमारे घर के अंदर सभी के पास में दर्पण होता है जिसमें हम जो है हमारा चेहरा देखते हैं, दिन में तो एक, एक बार देख ही लेते हैं, ठीक है ना। तो उसमें हम जब हम चेहरा देखते हैं तो हम खड़े हैं उसके सामने तो हम सीधे ही दिख रहे हैं, जहाँ हमारा सिर है ऊपर की तरफ वहीं दिखेगा, ठीक है ना, पैर नीचे की तरफ, उसमें उल्टा नहीं होगा कि पैर ऊपर और सिर नीचे, ऐसा नहीं होगा, ठीक है ना। तो वो क्या है? सीधा प्रतिबिंब है और आभासी है लेकिन, ठीक है ना। तो आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनता है, प्रतिबिंब आभासी और सीधा बनता है। ठीक है, अब इस चैप्टर में आप हमेशा याद रखना, आगे भी जो अपन टॉपिक करेंगे, कि जो प्रतिबिंब आभासी होगा वो हमेशा सीधा ही बनेगा और जो वास्तविक होगा वो प्रतिबिंब हमेशा उल्टा बनेगा। ठीक है, प्रतिबिंब सीधा और आभासी हो गया। अगर जैसे मान लीजिए ये हमने लिखा यहाँ पे P, ठीक है, या हमने लिखा A, तो A लिखा इसके सामने, तो प्रतिबिंब यहाँ दर्पण के पीछे बनेगा तो वो A ऐसे ही बनेगा, उल्टा A नहीं बनेगा। ठीक है, दूसरी बात यह है कि जो प्रतिबिंब बनता है तो प्रतिबिंब का आकार, प्रतिबिंब का आकार बिंब, बिंब यानी वस्तु जो दर्पण के सामने रखी है वो वस्तु, उसके बिंब जो है बिंब भी कहते हैं। तो प्रतिबिंब का आकार जो होता है वो बिंब के आकार के बराबर होता है, बिंब के आकार के बराबर होता है। इस बात को ध्यान रखें। ये प्रैक्टिकल चीज़ है, हम लोग हमारे घरों में देखते हैं, हम सभी के पास जो दर्पण है उसमें हम जब देखते हैं तो जितना हमारा आकार है, हमारे शरीर का आकार है या जो भी उसके वस्तु सामने रखी हुई है उसका जो आकार है, तो प्रतिबिंब जो बनेगा उसके अंदर आप दर्पण में देखते हैं उसका आकार भी वैसा ही होता है, ना वो बड़ा होता है ना उसे छोटा होता है। ठीक है, ये एक खास बात इसमें और हो गई। तीसरा जो पॉइंट है वो ये है कि प्रतिबिंब जो है जो बनेगा इसके अंदर, तो दर्पण के सामने जो वस्तु रखी हुई है तो ये मान लीजिए ए जो है ये वस्तु है, ये दर्पण से इतनी दूरी पर है, इस दूरी को बोलेंगे बिंब की दूरी यानी you, small you हो जाएगा ये। ठीक है, अब जो पीछे जो प्रतिबिंब बनेगा वो प्रतिबिंब की दूरी है जिसको हम स्मॉल we लिखते हैं। ठीक है, तो समतल दर्पण से जो प्रतिबिंब बनता है उस केस के अंदर यू जो होता है वो वी के बराबर है, या वी जो है वो यू के बराबर है, दोनों इक्वल होते हैं, यानी दोनों दूरी बराबर होती है। जितना दूर वस्तु है दर्पण से तो पीछे की तरफ जो है जो प्रतिबिंब है वो भी उतनी दूरी पर बनता है। अब इसको आप प्रैक्टिकली आप जो है करके देख सकते हैं। आपके घर के अंदर जो एक बड़ा सा दर्पण है, ड्रेसिंग टेबल जो होती है उसमें एक बड़ा सा दर्पण होता है, उसके सामने आप खड़े हो जाइए। ठीक है, दर्पण से तीन चार कदम की दूरी पर आप यहाँ पे खड़े हो जाइए, तो प्रतिबिंब भी आपको दर्पण के अंदर उतनी दूरी पर पीछे दिखाई देगा। फिर आप अपना एक कदम आगे बढ़ाइए तो प्रतिबिंब भी एक कदम आगे की ओर बढ़ेगा। फिर आप एक कदम दर्पण के पास की तरफ और बढ़ाइए तो प्रतिबिंब भी उधर आ जाएगा। ठीक है ना, तो इससे आप ये खुद देख सकते हैं प्रैक्टिकली कि ये चीज़ होती है। तो प्रतिबिंब की दूरी वस्तु की दूरी के बराबर होती है। ठीक है, means u is equal to v। इस बात को ध्यान रखें हमेशा। ठीक है, नाउ अब है इसमें फोर्थ पॉइंट, और फोर्थ जो है ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, देखिए जो समतल दर्पण है उसके सामने हमने कोई वस्तु रखी। अभी यहाँ हमारी वस्तु क्या है, ये पी लेटर है, अक्षर हमने रख दिया। तो यहाँ पर जो इसका प्रतिबिंब बनेगा वो इस प्रकार से बनेगा। अब आप देख रहे हैं अंतर इसमें, ये सीधा पी है जैसा हम लिखते हैं और यहाँ जो पी बना है वो उल्टा बन गया, ठीक है ना। जो इसका राइट है वो उसका लेफ्ट हो गया, जो इसका लेफ्ट है वो उसका राइट हो गया, ठीक है। ये वस्तु है, ये प्रतिबिंब है, समझ में आ रहा है आपको। इसी तरह से अगर मान लीजिए कोई अपन बी अक्षर लिख देंगे, बी लेटर लिख देंगे तो यहाँ बी उल्टा दिखेगा, ए के केस में हमको मालूम नहीं चलेगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि बिंब का यानी वस्तु का, बिंब का दायां, दायां मीन्स राइट, दायां भाग प्रतिबिंब का बायां मीन्स लेफ्ट और बिंब का बायां प्रतिबिंब का दायां, प्रतिबिंब का दायां मीन्स राइट दिखाई देता है या वो बन जाता है, ठीक है ना। मीन्स जो वस्तु हमारी है दर्पण के सामने, उसका जो राइट साइड होगा तो वो प्रतिबिंब का लेफ्ट साइड बन जाएगा, ठीक है। और जो वस्तु का राइट साइड, लेफ्ट साइड है वो उसका राइट साइड बन जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हमेशा होता है। तो इसे क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं पार्श्व परावर्तन, पार्श्व परावर्तन, लेटरल इन्वर्जन कहते हैं इसे, पार्श्व परावर्तन कहते हैं, ठीक है। अब परीक्षा में हमसे इसकी डेफिनेशन पूछ सकते हैं कि भाई पार्श्व परावर्तन क्या होता है। तो सिंपल सा हमें यही इसमें लिखना है कि बिंब का दायां भाग जो होता है वो प्रतिबिंब का बायां भाग बन जाता है और बिंब का बायां भाग जो होता है वो प्रतिबिंब का दायां भाग बन जाता है। इसको हम पार्श्व परावर्तन कहते हैं। तो इस तरीके से समतल दर्पण से जो प्रतिबिंब बनेगा वस्तु का, उसकी ये मुख्य मुख्य विशेषताएं हैं, इसको आप ध्यान रखें, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं इसमें। हाँ जी, अब जो है इसमें हम ले रहे हैं गोलीय दर्पण से कुछ संबंधित परिभाषाएं हैं। गोलीय दर्पण हम लोग पढ़ चुके हैं, जिसकी जो परावर्तक सतह होती है वो कैसी होती है, गोलाई लिए हुए होती है, वक्रीय होती है, ठीक है। तो दो तरह के थे, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण, ठीक है। एक बार मैं देखिए, ये इस तरीके से। अब इसमें हम भीतर की तरफ यहाँ पर इसके अंदर हम ये पॉलिश कर देते हैं। अब आपको मालूम ही है किसकी हम पॉलिश करते हैं, ठीक है। तो ये जो सतह है इसकी ये वाली परावर्तक सतह बन जाती है, उभरी हुई जो सतह है बाहर की तरफ, ठीक है। तो ये कहलाता है उत्तल दर्पण, ठीक है। और अगर मान लीजिए हम बाहर की जो सतह है उस पर अगर हम जो है पॉलिश कर देते हैं, ये इस तरह से हमने ये पॉलिश कर दी, तो ये सतह जो है, ये वाली सतह इसकी परावर्तक सतह बन जाती है, परावर्तक सतह। ये हमारा क्या है, अवतल दर्पण, ठीक है। तो अब हम पिछली क्लास में हम ये पढ़ चुके हैं कि जो उत्तल दर्पण है या अवतल दर्पण है, ये दोनों ही जो है एक खोखले कांच के गोले के भाग हैं। अगर हम इसको इस तरह से पूरा इसको ड्रॉ कर देते हैं, बना देते हैं, तो एक पूरा एक ये गोला बन जाएगा, सर्किल सा बन जाएगा, ठीक है। तो ये उसी के भाग हैं, हमने उसको बीच में से काट दिया, आधे आधे दो भाग हो गए, ठीक है। अब हमने पॉलिश कर दी, दो दर्पण हमको मिल गए, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण। तो अब हमको, हम जो टॉपिक कर रहे हैं कि गोलीय दर्पण से संबंधित कुछ परिभाषाएं हैं, तो उसमें हमको इस चीज़ को ध्यान रखना है, वो ये है, मैं यहाँ लिख देता हूँ, गोलीय दर्पण कांच के खोखले गोले के भाग होते हैं, ठीक है। इस पॉइंट को हमें अब याद रखना है, बार बार ये चीज़ काम आएगी। जो भी उत्तल दर्पण है, अवतल दर्पण है, ये एक कांच के खोखले गोले के ही भाग हैं, ठीक है। अब चलिए, अब देखो यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले हम इस बात को भी जान लेते हैं कि उत्तल दर्पण जो होता है, ये वाला दर्पण, इसको हम अपसारी दर्पण भी कहते हैं, ठीक है। तो ये इसकी प्रॉपर्टी है, गुण है इसका। अब क्या होता है, अपसारी का मतलब ये हो गया कि ये क्या करेगा कि जब इससे प्रकाश किरणें टकराएंगी, जिसको अपन आपतित किरण कहते हैं, वो किरण यहाँ आके टकराती है, जब वो वापस लौट के जाएगी या जब वो परावर्तित होगी तो जितनी किरणें जाएंगी वो सब एक दूसरे से दूर जाएंगी, ठीक है, फैल जाती हैं। अपसारी का मतलब होता है फैलाना, ठीक है ना। तो ये क्या करेगा, जो भी किरणें परावर्तित होंगी ये उनको फैला देगा, तो परावर्तित किरणें आपस में कभी नहीं मिलेंगी, वास्तव में कभी नहीं मिलेंगी वो। हाँ, उनको अगर दर्पण के पीछे की ओर आप बढ़ाओगे, पीछे की ओर ले जाओगे बैक से, तो वो आपको किसी एक बिंदु से आती हुई नज़र आएंगी। तो उत्तल दर्पण क्या करता है, प्रकाश की किरणों को अपसारित करता है, यानी वो फैला देता है, इसलिए हम इसको अपसारी दर्पण भी कहते हैं। अब आते हैं अवतल दर्पण को, इसको कहते हैं अभिसारी दर्पण। अभिसारी दर्पण, इंग्लिश में कन्वर्जिंग, ठीक है, अभिसारी। इसका मतलब ये होता है कि जब प्रकाश की किरणें इस दर्पण से आके टकराएंगी, यानी इस पर आपतित होंगी, ठीक है, किसी प्रकाश स्रोत से आ रही हैं और इस पर आपतित हो रही हैं, फिर उसका क्या होगा, परावर्तन होगा। जब वो परावर्तित होंगी, मान लीजिए दो किरणें आ रही हैं, एक इधर से आई, एक इधर से आई, जब परावर्तन होगा तो ये परावर्तित किरणें जो हैं वो किसी न किसी बिंदु पर आकर एक जगह मिलेंगी, या तो वो क्रॉस करेंगी एक जगह पर किसी बिंदु पर मिलेंगी आकर के। तो ये क्या कर रहा है अवतल दर्पण, ये प्रकाश किरणों को परावर्तन के बाद में पास लेके आता है, फैलाता नहीं है, पास लेके आता है, यानी उसको अभिसारित करता है, कन्वर्ज करता है, इसलिए हम इसको अभिसारी दर्पण कहते हैं। अब इस बा, इन बातों को ध्यान रखना है। एक कौन सी, कि गोलीय दर्पण जो होते हैं, यानी उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण, वो कांच के खोखले गोले के ही भाग होते हैं। अब कौन कौन सी परिभाषाएं हैं, देखिए, वक्रता केंद्र, इसको सी कहते हैं, वक्रता त्रिज्या, रेडियस ऑफ कर्वेचर आर, मुख्य अक्ष है, ध्रुव पोल पी है, मुख्य फोकस या इसको फोकस बिंदु भी कहते हैं, कहीं कहीं पर फोकस बिंदु लिखा हुआ होता है, कहीं कहीं पर मुख्य फोकस या फिर फोकस बिंदु, ठीक है, इसको कैपिटल एफ लिखेंगे। फोकस दूरी स्मॉल एफ से लिखेंगे इसको, ठीक है, फोकस तल और द्वारक एपर्चर। तो ये कुछ परिभाषाएं हैं जो उत्तल और अवतल जो दर्पण है हमारे, जो कि गोलीय दर्पण है, उनके लिए है, ठीक है। अब जब ये परिभाषाएं हम लोग समझेंगे, लिखेंगे, तो उसमें एक बात ध्यान रखनी है कि गोलीय दर्पण जो होते हैं, यानी उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण कांच के खोखले गोले के भाग होते हैं। इस लाइन को बार बार याद रखना है, ठीक है। अब हम एक एक परिभाषा को समझ लेते हैं।
अब पहली परिभाषा हम ले रहे हैं वक्रता केंद्र, यानी सी, सेंटर ऑफ कर्वेचर। अब इसके लिए मैं डायग्राम ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है। ये मैंने एक दर्पण बना दिया, अब सभी को दिख रहा होगा ये अवतल दर्पण है, ठीक है। ये एक कांच के खोखले गोले का भाग है, ये हमको मालूम है, ठीक है। अब उसके लिए मैं डॉट डॉट से गोला बना देता हूँ। इस गोले के अंदर ये सेंटर है सी, ठीक है। तो वक्रता केंद्र क्या है कि जो अवतल दर्पण है या उत्तल दर्पण है वो कांच के खोखले गोले का ही भाग है, ये हम जानते हैं। तो उस गोले का जो केंद्र है, इस कांच के खोखले गोले का जो केंद्र है, उसी को हम दर्पण का वक्रता केंद्र कहते हैं, ठीक है। अब आपको इस बात को ध्यान रखना है कि उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण जो है वो दोनों ही कांच के खोखले गोले के ही भाग हैं, ठीक है। आप कल्पना कीजिए, इमेजिन कीजिए कि ये एक गोला बन गया ये, ठीक है। यहाँ तक हमारा दर्पण है, बाकी मैंने ये डॉट डॉट बनाया जो ये पूरा एक मैंने इसका सर्कल बना दिया, गोला बना दिया। अब इसका जो ये केंद्र है वो इसका वक्रता केंद्र है, किसका? दर्पण का वक्रता केंद्र है, ठीक है। उत्तल दर्पण को हम ले लेते हैं, ये हमने बना दिया उत्तल दर्पण, ठीक है। अब मैं इसको डॉट डॉट करके एक गोला बना देता हूँ, ये मैंने गोला बना दिया। अब इस गोले का जो केंद्र है ये सी, ये इस उत्तल दर्पण का वक्रता केंद्र कहलाएगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर कहलाएगा, ठीक है। तो डेफिनेशन क्या आ जाएगी कि गोलीय दर्पण कांच के खोखले गोले का भाग है, ठीक है। तो गोले का केंद्र दर्पण का वक्रता केंद्र कहलाता है, ठीक है। बात आपको समझ में आ गई, ठीक है। अब ले लेते हैं हम इसमें सेकंड डेफिनेशन, वक्रता त्रिज्या। अब देखो त्रिज्या आप जानते हैं, आपने मैथ्स के अंदर पढ़ रखा है कि केंद्र से परिधि की दूरी, ठीक है, ये केंद्र है, देखो मैं रेड पेन से बनाता हूँ, ये केंद्र दिख रहा है और ये इसकी पूरी परिधि चल रही है ये, ठीक है, ऐसे यहाँ पर भी ये इसकी परिधि है, ये केंद्र है। तो केंद्र से परिधि की दूरी, ये जो दूरी है, ये ये पूरी दूरी, इसको हम आर कहते हैं, वक्रता त्रिज्या कहते हैं। ऐसे यहाँ पर भी ये यहाँ तक ये आर कहलाएगी, वक्रता त्रिज्या कहलाएगी इसकी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमको मालूम ही है कि भाई गोलीय दर्पण कांच के खोखले गोले का ही भाग है, ठीक है। तो गोले की जो त्रिज्या है, ये ये जो त्रिज्या किसकी है, इस गोले की है, ठीक है। इस त्रिज्या को हम इस दर्पण की वक्रता त्रिज्या कहते हैं। सिंपल सी वही डेफिनेशन इसमें आ जाएगी, एक लाइन तो आपको लिखनी ही लिखनी है। तो आप लिख देंगे इसके अंदर कि गोलीय दर्पण कांच के खोखले गोले का भाग है, ठीक है। तो गोले की त्रिज्या, गोले की त्रिज्या गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या कहलाती है, ठीक है। थर्ड इसमें हम लेते हैं ध्रुव, यानी पी, जिसको पोल कहते हैं। ध्रुव क्या है, देखिए ये हमारा दर्पण है, अवतल दर्पण, इसकी ये परावर्तक सतह है, ये यहाँ से और यहाँ तक आपको ये डार्क लाइन दिख रही है, ये यहाँ से यहाँ तक पूरी, ये इसकी परावर्तक सतह है पूरी, यानी कि इस पूरी सतह पर प्रकाश किरणें आकर आपतित होती हैं, यानी टकराएंगी और वापस परावर्तित हो जाएंगी। इस तरह से ये हमारा उत्तल दर्पण, ठीक है, ये इसकी परावर्तक सतह ये यहाँ से, तो प्रकाश किरणें इस पर आकर टकराएंगी यानी आपतित होंगी और वापस परावर्तित हो जाएंगी। तो ध्रुव क्या है कि जो इसकी परावर्तक सतह हमको दिख रही है, इस परावर्तक सतह का जो सबसे सेंटर पोर्शन है, ये वाला सबसे सेंटर पोर्शन, दिस पॉइंट, ये वाला जो पोर्शन है ये पी कहलाएगा, इसका पोल कहलाएगा, ध्रुव कहलाएगा। इसी प्रकार से यहाँ पर भी उत्तल दर्पण में ये इसकी परावर्तक सतह है, तो ये इस सतह का सबसे सेंटर पॉइंट जो है ये पी इसका पोल कहलाएगा, ठीक है। तो यहाँ लिख देता हूँ मैं, परावर्तक सतह का केंद्र या मध्य बिंदु गोलीय दर्पण का ध्रुव कहलाता है। ठीक है, तो इतनी बात हमको समझ में आ गई यहाँ पर, ठीक है ना। तो हमारी वक्रता केंद्र हो गया सी, वक्रता त्रिज्या हो गई, ध्रुव हो गया। नाउ द फोर्थ पॉइंट, मुख्य अक्ष, प्रिंसिपल एक्सिस। मुख्य अक्ष क्या है, देखो बहुत सिंपल सी चीज़ है कि जो दर्पण है, ठीक है, उसका जो ध्रुव है, उस ध्रुव से जो वक्रता केंद्र है इसको मिलाने वाली जो ये एक रेखा है, ये लाइन यहाँ से चलती है, ये लाइन पूरी चल रही है, ये इसको डॉट डॉट करके आगे बनाए जाते हैं, ये इसका मुख्य अक्ष है। ठीक है, कहाँ से कहाँ तक, जो दर्पण है ये, ठीक है, इसका जो ये ध्रुव है, सबसे सेंटर पॉइंट जो इसका है, सतह का सेंटर पॉइंट, गोले का सेंटर पॉइंट नहीं कह रहा हूँ मैं, सतह का जो सेंटर पॉइंट है इसका, ये ध्रुव वो और वक्रता केंद्र, इसको मिलाने वाली जो एक ये रेखा है, ये काल्पनिक रेखा हमको दिखती नहीं दर्पण में ऐसी, ठीक है, मानेंगे हम इसको, तो ये जो रेखा है ये इसका क्या कहलाता है, मुख्य अक्ष कहलाएगा, ये मुख्य अक्ष है। ऐसे यहाँ पर भी ये ध्रुव और ये एक पूरा ये मुख्य अक्ष है इसका, उत्तल दर्पण का। ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान रखें। तो इसकी डेफिनेशन भी बिल्कुल सी जो है बिल्कुल सिंपल हो जाती है कि इसका मुख्य अक्ष क्या हो गया, गोलीय दर्पण के ध्रुव और वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा मुख्य अक्ष कहलाती है। ठीक है, तो इस तरीके से ये हमारी डेफिनेशन आ जाती है। ठीक है, अब हम नेक्स्ट ले लेते हैं इसके अंदर चार पॉइंट हमारे हो गए, पांच। अब ले रहा हूं मैं इसके अंदर मुख्य फोकस या फोकस बिंदु, जिसको हम कैपिटल एफ लिखते हैं। ठीक है, अब देखिए इसको हम समझ लेते हैं। वापस से मैं एक डायग्राम यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ। एक डायग्राम जो है ड्रॉ कर रहा हूँ अवतल दर्पण का। देखिए ये डायग्राम हमको बार बार बनाना पड़ेगा इस चैप्टर के अंदर, हमें बार बार जो है जब भी अवतल दर्पण की बात आएगी तो आप याद रखिए इस प्रकार का डायग्राम आपको हमेशा बनाना है। ठीक है, इसका सेंटर पॉइंट पी हो जाएगा, यहाँ पे ये सी हो जाएगा, इसको मिलाने वाली एक काल्पनिक रेखा है, ये क्या है, मुख्य अक्ष है इसका। ठीक है, अब फोकस बिंदु की जब हम बात करते हैं तो इसका अर्थ क्या है कि मान लीजिए कि प्रकाश की किरण जो है वो इस दर्पण पर ये आपतित होती है, ये प्रकाश की किरण आ रही है, ये आपतित किरण है। इसी प्रकार से ये भी एक आपतित किरण है, बहुत सारी हो सकती है, हम केवल यहाँ पे दो ही ड्रॉ कर रहे हैं। ठीक है, समझने में आसानी होगी। तो ये एक प्रकाशीय किरण, ये प्रकाशीय किरण, अब इनका परावर्तन होगा। ठीक है, अब आपके सामने ये दर्पण कौन सा है, अवतल दर्पण है। और अवतल दर्पण कैसा होता है, अभिसारी दर्पण होता है। अभिसारी का क्या अर्थ है, जो परावर्तन के पश्चात जो परावर्तित किरणें हैं उनको पास पास लाएगा, यानी वो किरणें मिलेंगी। तो अब जब ये किरण परावर्तित होगी तो ये किरण भी इधर की तरफ आएगी और ये किरण भी इधर की ओर आएगी। ठीक है, और आकर के एक बिंदु पर मिल जाएगी, ये इस पॉइंट पर आकर मिल गई। तो जिस पॉइंट पर आकर मिली है ये, इस फोकस बिंदु के ऊपर जिस पॉइंट पर आकर मिली वो इसका फोकस बिंदु यानी मुख्य फोकस कहलाता है। ठीक है, तो ये इसका जो है फोकस बिंदु है। ठीक है, समांतर किरण आई थी मुख्य अक्ष के समांतर, परावर्तन हुआ, दोनों किरणें एक दूसरे के पास आई, तो मुख्य अक्ष के ऊपर ये एक बिंदु पर आकर के मिली। ये इसका क्या हो गया, ये जो बिंदु है ये कैपिटल एफ हम लिख रहे हैं इसको फोकस बिंदु या मुख्य फोकस। अब एक डायग्राम हम बना लेते हैं उत्तल दर्पण के लिए। ये आ गया हमारा उत्तल दर्पण। ठीक है, सेंटर पॉइंट, ये इसका वक्रता केंद्र, सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये इसका मुख्य अक्ष है। ठीक है, अब इसमें इसका जो वक्रता केंद्र है वो दर्पण के पीछे की साइड में है। ठीक है, अब मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश किरणें इस पर आपतित होती हैं, यानी आकर के टकराती हैं। ये दो किरणें हैं, ठीक है, ये इधर से आ रही हैं और दर्पण पे टकराती हैं। अब ये जो उत्तल दर्पण है ये है हमारा अपसारी दर्पण। कैसा दर्पण है? अपसारी दर्पण। यानी जब ये प्रकाश किरणों का परावर्तन करेगा तो ये जो किरणें जाएंगी वो एक दूसरे से दूर जाएंगी, फैल जाएंगी। ठीक है, ये किरण इस प्रकार से गई, इस बिंदु से इधर चली गई। ठीक है, और ये किरण जो आ रही है वो इधर की ओर चली गई। ये किरण परावर्तित किरण, ये भी किरण परावर्तित, आपस में कभी नहीं मिलेंगी, ये फैल जाएंगी, जितना जाएंगी आगे की तरफ ये फैलती चली जाएंगी। ठीक है, अब हम क्या करते हैं कि इसको हम पीछे की तरफ अगर बढ़ाएं तो हमको लगता है ये एक बिंदु से आ रही है, मुख्य अक्ष पे बिंदु से आ रही है, ये इसका फोकस बिंदु है, ये इसका फोकस बिंदु है। ठीक है, तो अवतल दर्पण में तो वास्तव में ये प्रकाश किरणें एक बिंदु पर आकर मिल जाती हैं, लेकिन उत्तल दर्पण में ये प्रकाश किरणें क्योंकि फैल जाती हैं तो मिलती नहीं हैं, तो ये हम पीछे की ओर बढ़ाते हैं तो हमें लगता है कि इस बिंदु से आ रही हैं, हमें लगता है ऐसा कि एक पॉइंट से ये आ रही हैं, हमें ऐसा आभास होता है, वास्तविक नहीं है। ठीक है, तो दोनों ही, ये भी फोकस बिंदु और ये भी फोकस बिंदु, इसकी हम डेफिनेशन लिख लेते हैं। ठीक है, डेफिनेशन क्या बन जाएगी कि मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होने वाली प्रकाश किरणें परावर्तन के पश्चात परावर्तन के पश्चात एक बिंदु पर मिलती हैं या एक बिंदु से आती हुई प्रतीत होती हैं। ठीक है, तो उस बिंदु को फोकस बिंदु, उस बिंदु को फोकस बिंदु कहते हैं। जगह थोड़ी कम है, मैंने यहाँ लिख दी। ठीक है, बोल भी दिया मैंने आपको, आप सुन के आप इसको लिख सकते हैं डेफिनेशन। मैं आराम आराम से बोल रहा हूँ, आप आराम से लिखिए इसको।
ठीक है, कोई परेशानी नहीं है। जो भी कोई आपको पॉइंट समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, आप पूछ सकते हैं, ठीक है। जैसे मुझे समय मिलेगा उसको मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा। जहाँ भी आपको कोई डाउट हो आप पूछिए उसकी, ठीक है। चलिए, तो अब हमारे पे देखिए वक्रता केंद्र हो गया, वक्रता त्रिज्या हो गई, ध्रुव हो गया, मुख्य अक्ष हो गया और फोकस बिंदु हमारा हो गया, यानी मुख्य फोकस हो गया हमारा, ठीक है। अब आ जाते हैं हम इसमें फोकस दूरी, इसको हम स्मॉल एफ से लिखेंगे, ये ध्यान रखना। फोकस बिंदु को कैपिटल एफ से लिखा जाएगा और फोकस दूरी को स्मॉल एफ से लिखा जाएगा। अब ये बहुत सिंपल है, ठीक है। इसके लिए मैं रेड पेन ले लेता हूँ। देखिए डायग्राम हमारे सामने है, बार बार ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है। दर्पण की जो परावर्तक सतह है ये, ठीक है, इस सतह से फोकस बिंदु के बीच की दूरी, ये यहाँ से जो ये दूरी है, बस ये इतनी सी दूरी, ठीक है, इसको वक्रता केंद्र तक नहीं बढ़ाना हमको, केवल यहाँ तक फोकस बिंदु और जो परावर्तक सतह है वहाँ तक की जो ये दूरी है, है ना। अब मान लीजिए तो इसको ध्रुव भी मान सकते हैं, ये सेंटर पॉइंट है ध्रुव, तो हम ऐसा, ऐसा भी लिख सकते हैं कि ध्रुव से और फोकस बिंदु, ये जो उसका मुख्य फोकस है उसके बीच की दूरी को भी हम क्या कहते हैं, फोकस दूरी कहते हैं, ठीक है। अब ये हो गया उत्तल दर्पण, इसमें ये ध्रुव हो गया और ये फोकस बिंदु, तो ये जो दूरी है ये वाली दूरी, ये बस इतनी सी दूरी ये, ठीक है, ये इसकी फोकस दूरी है। बहुत सिंपल सी बात है, ठीक है। इसको लिख लेते हैं कि गोलीय दर्पण के ध्रुव से फोकस बिंदु एफ, कैपिटल एफ के बीच की दूरी फोकस दूरी कहलाती है, ठीक है, ये इसकी फोकस दूरी कहलाती है। अब ले लेते हैं हम फोकस तल। देखिए इसको समझिए, फोकस तल क्या है, ये इसका मुख्य अक्ष है अवतल दर्पण का, ये उत्तल दर्पण का मुख्य अक्ष है, ये दिख रहा है आपको, ठीक है। अब इस मुख्य अक्ष के लंबवत ठीक है, ये इस तरह से अगर एक लाइन है तो इसके लंबवत हम ऐसे एक लाइन खड़ी करते हैं, ड्रॉ करते हैं, तो वो क्या हो जाएगी, लंबवत हो जाएगी। ठीक है, अब हम बात कर रहे हैं फोकस तल की, तो वो जो लंबवत लाइन है वो इसके कहाँ होगी, फोकस बिंदु पर होगी। है तो वो मुख्य अक्ष के लंबवत ही है, ये मुख्य अक्ष है, उसके लंबवत चलेगी, ऐसे खड़ी लंबवत चलेगी, लेकिन वो लंबवत यहाँ नहीं, किसको क्रॉस करती हुई, इसके फोकस बिंदु इसको क्रॉस करती हुई, ये एक हम एक काल्पनिक रेखा, इमेजिनरी लाइन, ये इसका फोकस तल है, ये इसका फोकस तल ऐसे ये, ठीक है। तो मुख्य अक्ष के लंबवत, ठीक है, और इसके फोकस बिंदु पर, ठीक है ना, जो एक लंबवत लाइन है इससे गुजरने वाली, फोकस बिंदु से गुजरने वाली, मुख्य अक्ष के लंबवत लेकिन फोकस बिंदु से गुजरने वाली, तो वो जो एक काल्पनिक रेखा है वो इसका क्या कहलाता है, फोकस तल कहलाता है। ठीक है, तो यहाँ लिख देते हैं हम, फोकस बिंदु से गुजरने वाली मुख्य अक्ष के लंबवत, परपेंडिकुलर, लंबवत रेखा, काल्पनिक रेखा ही है, रेखा को फोकस तल कहते हैं। ठीक है, अब है इसकी एक लास्ट डेफिनेशन, द्वारक। ठीक है, द्वारक क्या है, देखो ये यहाँ से इस बिंदु से लेकर के ये पूरी जो है ये इसकी परावर्तक सतह है। मैं इसको थोड़ा सा और डार्क कर देता हूँ ये समझाने के लिए, आपको दिखेगा इसमें, ये इसकी पूरी परावर्तक सतह है, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक। ठीक है, ये पूरी परावर्तक सतह ये वाली, इस सतह पर प्रकाश किरणें आपतित होती हैं यहाँ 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 तक, तो ये इसका क्या कहलाता है, द्वारक कहलाता है। ठीक है, तो दर्पण की परावर्तक सतह, अब दर्पण छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। ठीक है, तो वो उसकी जो पूरी सतह है जहाँ से प्रकाश की किरण किरणें उस पर आपतित होंगी, ठीक है ना, और परावर्तित होंगी, तो वो जो है सतह है पूरा, वो उसका क्या कहलाता है, द्वारक है। ऐसे यहाँ पर भी ये सतह है पूरी, ये यहाँ से होती है और ये यहाँ तक चल रही है। ठीक है, ये यहाँ तक आ रही है, ये तो, तो ये यहाँ से यहाँ तक ये जो पूरा एरिया है ये इसका द्वारक है।
ठीक है, जिस पर प्रकाश किरणें आपतित होती हैं। ठीक है, तो गोलीय दर्पण की परावर्तक सतह जिस पर प्रकाश किरणें आपतित होती हैं उसको हम क्या कहते हैं, द्वारक कहते हैं। तो इस तरीके से ये हमारा टॉपिक हुआ कि जो गोलीय दर्पण होता है उससे संबंधित कौन-कौन सी परिभाषाएं हैं। ठीक है, अब आप इसको ध्यान से समझना, प्रैक्टिस करना। ठीक है, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट्स लिख सकते हैं। जैसे ही मुझको समय मिलेगा मैं उस आपका आंसर ज़रूर करूँगा। ठीक है, आज की ये क्लास हमारी यहीं तक है। Thank you. अगर आपको ये चीज़ें समझ में आ रही हैं, अच्छी लग रही हैं, तो आप प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कर लीजिए, जिससे कि हमारे जो नेक्स्ट जो वीडियोस अपलोड होंगे उसकी जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिलती रहेगी और आप बेल आइकन दबाना नहीं भूलिए। Thank you very much.